दोस्तों, भारत और इंग्लैंड के बीच तीन मैचों की t20 सीरीज का अब नया कार्यक्रम घोषित हो चुका है। तो बताएंगे ये बड़े मुकाबले अब कब कब और कितने बजे से शुरू होने वाले हैं, साथ ही इन बड़े मुकाबलों में कौन-कौन से दिग्गज खिलाड़ी खेलते हुए नजर आएंगे और कैसे टीम इंडिया इंग्लैंड को हराकर तीन मैचों की t20 सीरीज को अपने नाम करते हुए नजर आएंगे। साथ ही टीम इंडिया का कप्तान कौन होने वाला है, तो इस वीडियो में आपको सारे अपडेट बताएंगे और मुकाबले कब और कितने देरी से शुरू होंगे, तो आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखते रहिए। वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल बटन जरूर दबा लीजिए।
जे।
दोस्तों, भारत और इंग्लैंड के बीच तीन मैचों की t20 सीरीज के मुकाबले तेरह मार्च, पंद्रह मार्च और सत्रह मार्च को होने वाले थे, लेकिन इस साल आईपीएल जल्दी हो जाने के कारण भारत और इंग्लैंड के बीच होने वाली तीन मैचों की t20 सीरीज को रद्द घोषित कर दिया गया है। बीसीसीआई ने पहले ये कार्यक्रम रखा गया था, लेकिन इस साल आईपीएल बहुत ही जल्दी यानी कि बाईस मार्च से शुरू होने जा रहा है, जिसके चलते इस सीरीज को रद्द घोषित करना पड़ा। उसके बाद में बीसीसीआई ने नया अब भारत और इंग्लैंड के बीच तीन मैचों की t20 सीरीज का पूरा कार्यक्रम घोषित कर दिया गया है। ये दोस्तों, अब भारत और इंग्लैंड के बीच वर्ल्ड कप के बाद यानी कि जुलाई में खेली जाएगी तीन मैचों की t20 सीरीज, जिनके बड़े मुकाबले तीन जुलाई, पाँच जुलाई और सात जुलाई को होने वाले हैं। ऐसे में टीम इंडिया यही चाहेगा कि अब जुलाई में होने वाली तीन मैचों की t20 सीरीज के लिए टीम इंडिया पूरी तरह से तैयार रहे। साथ ही ये सीरीज वर्ल्ड कप के बाद में खेली जाएगी, जिसके चलते टीम इंडिया इस सीरीज को आसानी से अपने नाम कर सकती है। दोस्तों, आपको क्या लगता है टीम इंडिया इंग्लैंड को तीन मैचों की t20 सीरीज में हरा पाएगी नहीं हरा पाएगी? कमेंट सेक्शन में यस और नो का आंसर जरूर दीजिए। और क्रिकेट से जुड़ी ऐसी अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें, ताकि क्रिकेट से जुड़ी सारी अपडेट आप लोगों को मिलते रहे।